जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं प्रीति सिंह एक बार फिर स्वागत करती हूँ आप सभी का हम सबके चैनल ईपीएस पर। दोस्तों कंटिन्यू करते हैं अपनी करंट अफेयर की क्लास। इससे पहले दोस्तों मेरे 29 लेक्चर ऑलरेडी करंट अफेयर के कवर हो चुके हैं, तो वो जाके आपको मेरे channel E P S by Preeti Singh पर देखना है। आज की अपनी थर्टीथ नंबर की करंट अफेयर की क्लास कंटिन्यू करते हैं एक प्यारे से कोट के साथ कि आंखों में मंजिल थी, कि आंखों में मंजिल थी, गिरे और संभलते रहे, कि आंखों में मंजिल थी, गिरे और संभलते रहे, आंधियों में क्या दम था, आंधियों में क्या दम था, चिराग हवाओं में भी जलते रहे। तो दोस्तों यही है कि आंधी तूफान कितने भी आए आपको आपकी लाइफ में, लेकिन आपको हिम्मत नहीं हारनी है, आपको उस चिराग की तरह बनना है, क्योंकि हिम्मत से ही दोस्तों सब कुछ आसान है। अगर आप हिम्मत खो देंगे तो कुछ भी आप नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर आप में हिम्मत है तो आंधियों में भी चिराग, एक चिराग अपनी क्षमता के आधार पर जलता है। तो जैसे एक चिराग आंधियों में भी जलता रहता है, वैसे ही दोस्तों हमारे ऊपर कितनी भी डिफ़िकल्टीज आए, कितनी भी परिस्थितियाँ ऊपर नीचे क्यों ना हो, अगर हम में हिम्मत है कुछ दिखा कर दिखाने की दोस्तों, अगर हमारे अंदर हिम्मत है अपने लक्ष्य को पाने की, तो एक ना एक दिन हम अपने लक्ष्य को जरूर ही अचीव करेंगे। तो दोस्तों इसी मोटिवेशनल कोट के साथ कंटिन्यू करते हैं आज की अपनी करंट अफेयर की क्लास, जो कि दोस्तों बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। इसमें दोस्तों जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मैंने आपको हर क्लास में क्वेश्चन कराया है, क्योंकि वो दोस्तों इतना महत्वपूर्ण है और मैंने रिपीटेड कराया है, क्योंकि हर जब भी मैं न्यूज़ देखती हूँ तो जी ट्वेंटी की आप भी देख रहे होंगे जी ट्वेंटी काफ़ी चर्चा में है। तो दोस्तों यहाँ से एग्ज़ाम में स्टेट लेवल के PCS और UPSC, बाकी भी जो ऑल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, चाहे वो एसएससी का सीजीएल हो, सीपीओ या फिर यूपी का एसआई हो, कोई सा भी एग्ज़ाम हो कॉम्पिटिटिव, उसमें दोस्तों जी ट्वेंटी से क्वेश्चन जरूर फ्रेम होगा। बस अंतर मैंने आपको हमेशा अपनी कक्षा में बताया है कि जैसे UPSC लेवल है दोस्तों, वर्ल्ड की टफेस्ट एग्जामिनेशन है, तो वहाँ पर स्टेटमेंट ज़्यादा करके क्वेश्चन आते हैं। जैसे कि अगर हम यही ले लें कि जी ट्वेंटी जो है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेज़बानी सन 2022 में कौन कर रहा है, तो दोस्तों जैसे अपने स्टेट लेवल के PCS है वहाँ पर डायरेक्ट पूछ लेंगे कि भाई जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हो रहा है सन 2022 का, इसका आयोजन कहाँ पर हो रहा है, तो आपको ऐसे दे देंगे इंडोनेशिया में, भारत में, जापान में, ऐसे तीन चार आपको ऑप्शन में देंगे, तो वहाँ पर ऐसे डायरेक्ट आते हैं। अगर हम UPSC की बात करें तो दोस्तों इसी की एक तो क्वेश्चन को ही लॉन्ग बना देंगे कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है वो कहाँ पर हो रहा है सन 2022 में, और इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा है या इसकी अध्यक्षता में किसे शामिल किया गया है, और फिर आपको तीन चार स्टेटमेंट दे देंगे। दोस्तों UPSC में ऐसे पूछते हैं, और फिर दे देंगे आपको ऑप्शन में ए और बी दोनों राइट है, बी और सी राइट है, ए बी सी राइट है, ऐसे करके स्टेटमेंट बनती है। और दोस्तों जो अपने एसएससी, सीजीएल, सीपीओ के और यूपीएसआई के एग्जाम्स होते हैं, इनमें डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेंगे कि भाई इसकी स्थापना कौन कर रहा है या इसकी अध्यक्षता कौन करेगा। जी ट्वेंटी जो शिखर सम्मेलन हो रहा है सन 2022 में, इसकी अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो ऐसे करके डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं। तो दोस्तों हम जैसे भी मैं आपको क्वेश्चन कराती हूँ तो मैं टाइप आपको साथ साथ समझाते हुए चलती हूँ कि ऐसे ऐसे UPSC में या स्टेट लेवल को एग्जाम्स में क्वेश्चन बनते हैं। तो दोस्तों आज पहले ही क्वेश्चन को देख लेते हैं हम, जो कि है जी ट्वेंटी की अध्यक्षता। क्या दोस्तों जी ट्वेंटी की अध्यक्षता नवंबर सन 2022 में किस देश को मिली? दोस्तों पहले तो मैं आपको यही इन्फॉर्मेशन अगेन दे दूं कि जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है सन 2022 वाला, जो कि अपना हुआ है नवंबर सन 2022 में। कहाँ, कब दोस्तों? नवंबर जो सन 2022 में जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन हुआ है। पहले तो हमें यही पता होना चाहिए, क्वेश्चन ऐसे बनेगा कि जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है सन 2022 में, ये कहाँ पर आयोजित हुआ, ठीक है, या इसका आयोजन कहाँ पर हुआ। आपको ऑप्शन में देंगे इंडोनेशिया में हुआ, अपना भारत में हुआ, जापान में हुआ, या फिर एक यूएसए में हुआ, ऐसे करके आपको ऑप्शन में देंगे। तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है जो इंडोनेशिया का, सॉरी, जो अपना जी ट्वेंटी है, जी ट्वेंटी है और ट्वेंटी टू वाला, मतलब कि सन 2022 वाला जो अभी नवंबर में हुआ है दोस्तों, ये हुआ है इंडोनेशिया के बाली शहर में। कहाँ पर दोस्तों? ये हुआ है इंडोनेशिया के बाली शहर में। अगर पूछ लेना कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता, पहले हम ये जान लेते हैं कि भाई नवंबर सन 2022 में कहाँ हुआ, कहाँ हुआ, कहाँ अगर पूछे तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है इंडोनेशिया, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के बाली शहर में। कहाँ दोस्तों? इंडोनेशिया के बाली शहर में। आपको ये ध्यान में रखना है। अगर आए ना ऑप्शन में कि जी ट्वेंटी, कि जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन जो कि नवंबर सन 2022 में हुआ है, इसका आयोजन कहाँ पर हुआ, तो दोस्तों आपको लगाना है इंडोनेशिया के बाली शहर में, ठीक है। ये तो हुई जी ट्वेंटी के जो आयोजन हुआ है सन 2022 में नवंबर में, उसके बाद कि कहाँ पर हुआ है। और अब दोस्तों सेकंड क्वेश्चन कैसे बनेगा कि जो जी ट्वेंटी है इसकी अध्यक्षता, इसकी अध्यक्षता नवंबर सन 2022 में किस देश को मिली, तो दोस्तों इसकी अध्यक्षता मिली है अपने प्यारे भारत को। किसको दोस्तों? भारत को। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन नवंबर में जो हुआ है सन 2022 में इंडोनेशिया में, तो इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट ने इसकी अध्यक्षता किसको दी है दोस्तों? भारत को दी है। अब इंडोनेशिया के बारे में एक और इन्फॉर्मेशन आपको देती हूँ। इंडोनेशिया के दोस्तों कैपिटल से जरूर पूछेंगे क्वेश्चन। इंडोनेशिया के दोस्तों जो पहले कैपिटल थी, जो इसकी राजधानी थी पहले, ये थी दोस्तों जकार्ता। क्या दोस्तों? जकार्ता। अगर इंडोनेशिया की पहले राजधानी पूछे तो आपको लगाना है जकार्ता, लेकिन अभी दोस्तों इंडोनेशिया की राजधानी बदल बदल दी है। अब बदल कर क्या कर दी है दोस्तों? नुसंतारा। क्या दोस्तों? इंडोनेशिया की राजधानी कहाँ पर लिखूं, इंडोनेशिया की अगर कैपिटल, कैपिटल क्या हो गई है दोस्तों? कैपिटल हो गई है नू नुसंतारा। क्या दोस्तों? नुसंतारा। ये और एक इन्फॉर्मेशन मेरे माइंड में आ रही थी, तो अभी आपको दो तीन चीजें याद रखनी है। एक तो कि भाई जो जी ट्वेंटी का सन 2022 वाला अपना ये आयोजन है ये कहाँ पर हुआ, तो आपको ध्यान रखना है इंडोनेशिया के बाली में। अगर आपसे इंडोनेशिया की राजधानी पूछ ले तो आपको लगाना है नुसंतारा, ठीक है। और इंडो मतलब इसने जो यहाँ पर हुई है तो इसकी अध्यक्षता किसको दी गई है जी ट्वेंटी की, तो दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना है, ये दी गई है अपने भारत को। अब दोस्तों इस बार तो भारत को अध्यक्षता मिली, लेकिन सबसे अच्छी ये बात है कि नेक्स्ट ईयर मतलब कि सन 2023 में भारत खुद जी ट्वेंटी की जी ट्वेंटी का आयोजन कर रहा है। क्या दोस्तों, भारत सन 2023 जो आने वाला है इसमें जी ट्वेंटी की मेजबानी कर रहा है, मतलब जी ट्वेंटी का आयोजन भारत में होगा सन 2023 में। ये क्वेश्चन दोस्तों पूछा जा सकता है कि सन 2023 में जी ट्वेंटी, सन 2023 में जी ट्वेंटी की जी ट्वेंटी का आयोजन कहाँ पर होगा या जी ट्वेंटी का की मेजबानी कौन करेगा। तो दोस्तों ऐसे आएगा, भारत, भारत दे देंगे आपको, इंडोनेशिया दे देंगे, यूएसए दे देंगे। तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है जो जी ट्वेंटी ट्वेंटी सन 2023 में होने वाला है, इसका आयोजन भारत में होगा। अब दोस्तों भारत में तो होगा, लेकिन भारत में कहाँ पर होगा, तो दोस्तों ये भी आपको ध्यान में रखना है, भारत में नई दिल्ली में होगा। क्या दोस्तों जी ट्वेंटी का सन 2023 वाला जो सम्मेलन है वो होगा भारत में, भारत में भी कहाँ, अपनी नई दिल्ली में, ये आपको ध्यान रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब दोस्तों ये तो हमने जान लिया कि भाई 22 में इंडोनेशिया में हो रहा है और 23 में होगा अपने भारत में। अब दोस्तों जी ट्वेंटी के शेरपा, शेरपा एक क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, जी ट्वेंटी के शेरपा कौन है, तो दोस्तों ये है अमिताभ कांत। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे ये शेरपा क्या होता है। दोस्तों शेरपा वो होता है जैसे जी ट्वेंटी है, इसका आयोजन इंडोनेशिया में हो रहा है, तो दोस्तों जो जी ट्वेंटी सम्मेलन की मैनेजमेंट करता है, जी ट्वेंटी जो सम्मेलन है, जो शिखर सम्मेलन है, जो इसका मैनेज, मैन, मैनेजमेंट को देखता है, उसको शेरपा कहा जाता है। तो अगर आ जाए कि जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी जो शिखर सम्मेलन है इसके शेरपा कौन है, तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है इसके शेरपा है अमिताभ कांत जी। अब शेरपा आपको ध्यान में रखना है, जो जी ट्वेंटी है ना भाई मैनेजमेंट भी तो करते हैं, इतनी कंट्रीज इसमें शामिल है, तो इनका मैनेजमेंट कौन देखता है। शेरपा जहाँ भी आए ना तो आप मैनेजमेंट से लगा लेना, जी ट्वेंटी का जो मैनेजमेंट है वो देखते हैं अपने, ये देखा है अमिताभ कांत ने। अगर आपको क्वेश्चन आ जाए कि भाई जी ट्वेंटी के शेरपा कौन है, तो आपको लगाना है अमिताभ कांत जी। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखो जो मैंने आपको बताया ना, समझाया, वो क्वेश्चन मैंने लिखा भी है कि वर्ष सन 2023 की जी ट्वेंटी समिट किस शहर में आयोजित होगी? आपको आपको आंसर लगाना है दोस्तों नई दिल्ली। आपको ध्यान में रखना है भारत में होगी। सन 2023 वाला जो जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन है उसका आयोजन भारत कर रहा है। ये क्वेश्चन है कि वर्ष सन 2023 की G twenty summit, G twenty summit किस शहर में आयोजित होगी? तो दोस्तों शहर आ जाए और तीन चार ऑप्शन में हो तो आपको लगाना है नई दिल्ली में। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों जी ट्वेंटी से ही ले लेते हैं क्वेश्चन। और जी ट्वेंटी से दोस्तों एक क्वेश्चन ये है कि पीएम नरेंद्र मोदी ने भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के लिए कौन सी थीम लॉन्च की? दोस्तों थीम से भी क्वेश्चन आपको पता है कि थीम से भी क्वेश्चन बनते हैं, जैसे इन्वायरमेंट डे हो गया, पॉपुलेशन डे हो गया, तो इनकी डेट के साथ साथ कि ये कब मनाए जाते हैं, इनकी थीम से भी क्वेश्चन स्टेट लेवल के PCS में बनते हैं। तो दोस्तों हमें इनसे भी अपडेट होते हुए चलना है। जैसे कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के लिए भारत ने, मतलब भारत में नरेंद्र मोदी जी ने क्या थीम लॉन्च की? तो दोस्तों ये थीम लॉन्च की वसुदेव वसुदेव कुटुंबकम वन अर्थ, क्या दोस्तों वन अर्थ वन फैमिली, क्या दोस्तों वन अर्थ वन फैमिली और वन फ्यूचर। क्या ये दोस्तों आपको ध्यान में रखना है कि पीएम नरेंद्र मोदी जी ने भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के लिए कौन सी थीम लॉन्च की? तो दोस्तों ये थीम लॉन्च किया Vasudhaiva Kutumbakam one earth one family one future. One तो आपको ध्यान नहीं रहेगा, earth family future, earth family future, ऐसे दो तीन बार रिपीट करेंगे ना तो आपको ध्यान में हो जाएगा। कैसे? वन तो वही रहना है, one earth, earth family future, earth family future, दो तीन बार ऐसे रिपीट करेंगे ना तो ये माइंड में वैसे ही सेट हो जाना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है एफ ए टी एफ। क्या दोस्तों एफ ए टी एफ ने भारत के किस पड़ोसी देश को, एफ ए टी एफ ने भारत के किस पड़ोसी देश को ब्लैक लिस्ट में शामिल किया? क्या दोस्तों जो ये एफ ए टी एफ है ये किसी देश को मतलब उसके गतिविधि के आधार पर ब्लैक लिस्ट पे, ब्लैक लिस्ट में, ग्रे लिस्ट में ये एफ ए टी एफ डालता है और निकालता है। अब क्या है ये क्वेश्चन, एफ ए टी एफ ने भारत के किस पड़ोसी देश को ब्लैक लिस्ट में शामिल किया है? दोस्तों ये किया है म्यांमार को, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर क्या है, यहाँ पर दोस्तों सैन्य शासन होता है, सैन्य शासन। सैन्य शासन। ये आपको दोस्तों ध्यान में रखना है, यहाँ पर सैन्य शासन होता है। और इसको ना अभी <clears throat> एफ ए टी एफ ने क्या ब्लैक लिस्ट में डाल दिया कि अगर आ जाए ना कि भारत के सॉरी दोस्तों, गले में खांसी शुरू हो जाती है ना, ये प्रॉब्लम सभी मोस्टली सभी को चल रही है, तो ये ऐसे ही चल रहा है, इसका कुछ इलाज नहीं हो रहा। मैं क्या बता रही थी आपको कि जो एफ ए टी एफ है, एफ ए टी एफ ही किसी भी देश को मतलब उसकी गतिविधि के आधार पर ब्लैक लिस्ट में डालता है, ग्रे लिस्ट में डालता है। डालने और निकालने का काम किसका? एफ ए टी एफ का है। अभी इसने भारत के किस पड़ोसी देश को ब्लैक लिस्ट में डाला है? तो दोस्तों अगर आ जाए म्यांमार को, म्यांमार को, पाकिस्तान को, अफगानिस्तान को, ऐसे आपको तीन चार ऑप्शन में दिए हों। आपको दोस्तों ध्यान में रखना है कि एफ ए टी एफ ने अभी हाल ही में भारत के म्यांमार, म्यांमार को ब्लैक लिस्ट में डाला है। ब्लैक लिस्ट आ जाए तो आपको ध्यान में रखना है म्यांमार। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है किस पड़ोसी देश को, किस पड़ोसी देश को एफ ए टी एफ, अगर आप ये सोचोगे कि भाई ये एफ ए टी एफ की फुल फॉर्म क्या है, तो दोस्तों ये है फाइनें-, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। क्या दोस्तों? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने ग्रे लिस्ट से बाहर किया। मैं आपको बता रही हूँ ना, जो ये एफ ए टी एफ है यही किसी भी देश को उनकी गतिविधि के आधार पर, मतलब मोस्टली आर्थिक गतिविधि के आधार पर ब्लैक लिस्ट और ग्रे लिस्ट में डालता भी है और निकालता भी है। अब डाला किसको वो मैंने ब-, आपको बता दिया कि भाई म्यांमार को। अब बात हो रही है दोस्तों बाहर की, कि जो, अ, किस पड़ोसी देश को financially action task force, force मतलब कि एफ ए टी एफ ने ग्रे लिस्ट से बाहर किया। तो दोस्तों अगर बाहर का है तो दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना है, ये किया है पाकिस्तान ने। किसने दोस्तों? ये किया है पाकिस्तान ने, ये आपको ध्यान में रखना है। ये अपना इधर, इधर जी, ये जम्मू कश्मीर, इधर ये जो है ये पाकिस्तान, ये आपको दोस्तों ध्यान में रखना है। पाकिस्तान को, पाकिस्तान को क्या दोस्तों ग्रे लिस्ट से बाहर, ग्रे लिस्ट से, ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया है एफ ए टी एफ ने। अगर आ जाए ना भारत के किस पड़ोसी देश को, भारत के किस पड़ोसी देश को एफ ए टी एफ ने ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया है, तो दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना है, ये किया है पाकिस्तान को। और अगर आ जाए कि भाई एफ ए टी एफ ने ब्लैक लिस्ट में भारत के किस पड़ोसी देश को शामिल, शामिल कर, कर दिया है, शामिल कर दिया है, तो दोस्तों शामिल आ जाए और ब्लैक लिस्ट आ जाए तो म्यांमार लगाना है। इस इन दोनों में आपको डिफरेंस समझना है। ग्रे लिस्ट से बाहर आ जाए तो पाकिस्तान और ब्लैक लिस्ट में डाला या शामिल किया तो आपको लगाना है म्यांमार। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है किन देशों को, किन देशों को अक्टूबर सन 2022 में एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया। ऐसे कौन से देश हैं दोस्तों जिन्हें सन 2022 अक्टूबर सन 2022 में एफ ए टी एफ ने ग्रे लिस्ट में शामिल किया? तो दोस्तों ये किया है तीन को। ये आपको तीन नाम एकदम से याद में रखने, इस पे थ्री स्टार लगा लो, क्वेश्चन यहाँ से दोस्तों पक्का बनेगा ही बनेगा। क्या दोस्तों आ, किन देशों को अक्टूबर सन 2022 में एफ ने ग्रे लिस्ट में शामिल किया? तो दोस्तों ये किया है कांगो को, मोजाम्बिक को और तंजानिया को। ग्रे लिस्ट में आ जाए ना दोस्तों, ग्रे लिस्ट से बाहर तो कर दिया पाकिस्तान को, ये तो किस्सा ही खत्म इसका। अब दोस्तों एफएटीएफ ने शामिल किन देशों को किया ग्रे लिस्ट में, ये आपको ध्यान में रखना है, कांगो, मोजाम्बिक और तंजानिया, ये एकदम माइंड में आपको सेट कर लेना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है केंद्र सरकार ने, क्या दोस्तों केंद्र सरकार ने दिल्ली में राजपथ और सेंट्रल विस्टा लोन का नाम बदलकर क्या रख दिया? क्या दोस्तों केंद्र सरकार ने दिल्ली में राजपथ और सेंट्रल विस्टा लॉन्च का नाम बदलकर क्या रख दिया? तो दोस्तों ये नाम रख दिया, मैंने आपको पिछली कक्षा में भी कराया था दोस्तों। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जो ये नाम बदले जाते हैं ना, यहाँ से क्वेश्चन बन, मतलब बनता ही बनता है। एक तो ये नाम बदले जाते हैं जो, जो जैसे भी अभी राजपथ और सेंट्रल विस्टा का क्या नाम बदला गया है, जैसे किसी स्टेशन का नाम चेंज हो गया हो, किसी जो स्टेट का जो जिला होता है उसका नाम चेंज हो गया हो, किसी जैसे रेलवे स्टेशन का नाम चेंज हो जाता है या किसी महत्वपूर्ण स्थान का नाम चेंज हो जाता है। तो दोस्तों जो ये नाम बदल कर दूसरे रखे जाते हैं ना, यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है। जैसे यहाँ से बनता है, सूचकांक से बनता है, और अपना ये संयुक्त सैन्य अभ्यास होता है यहाँ से बनता है। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं, यहाँ से स्टेट लेवल PCS में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो ये मैं आपको साथ साथ अपडेट करती हुई चल रही हूँ। अब जैसे केंद्र सरकार ने दिल्ली में राजपथ और सेंट्रल विस्टा लोन का नाम बदल दिया है, तो ये नाम बदल कर क्या रखा, तो ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, कर्तव्य पथ। क्या दोस्तों नाम कर दिया है कर्तव्य पथ। अब दोस्तों इसका उद्घाटन किसने किया, नाम जो बदला गया है ये नाम बदला, इसका उद्घाटन किसने किया? तो दोस्तों अगर आ जाए नाम बदलकर क्या रखा गया, नया नाम का उद्घाटन। दोस्तों जो ये नया नाम बना है, मतलब कि पहले ये था राजपथ और सेंट्रल लोन का, सेंट्रल विस्टा लोन का नाम बदलकर जो कर्तव्य पथ कर दिया है। ये पूछा गया है कि भाई नाम बदलकर जो नाम बदला गया है, नया नाम का जो ये नया नाम बना है कर्तव्य पथ, नया नाम क्या बना है कर्तव्य पथ, इसका उद्घाटन किसने किया? तो दोस्तों ये किया है अपने पीएम नरेंद्र मोदी जी ने। किसने दोस्तों? अपने पीएम नरेंद्र मोदी ने। ये आपको ध्यान में रखना है, नरेंद्र मोदी जी ने, ये आपको माइंड में बैठा लेना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है भारत ने अगस्त सन 2022 में मालदीव के साथ कितने समझौते ज्ञापनों मतलब कि एमओयू, एमओयू पर साइन किया? तो दोस्तों छह समझौतों पर भारत ने मालदीव के साथ क्या समझौते पर साइन किया, हस्ताक्षर किए हैं। अगर आ जाए कि भारत ने भारत ने किस देश के साथ छह समझौतों मतलब एमओयू पर साइन किए तो भी आपको मालद्वीप लगाना है। अगर आ जाए भारत और मालद्वीप ने कितने, भारत ने मालद्वीप के साथ कितने समझौतों पर साइन किया, ऐसे आ जाए पाँच पे, छः पे, चार पे, तीन पे, तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है छः पर। ये आपको एकदम अच्छे से बैठा लेना है माइंड में। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है केंद्र सरकार की, केंद्र सरकार की सिफारिश पर राष्ट्रपति ने उड़न परी के नाम से मशहूर किस खिलाड़ी को राज्यसभा सदस्य के लिए मनोनीत किया? तो दोस्तों ये किया है पीटी उषा को। किसको दोस्तों? पीटी उषा को। अब दोस्तों पीटी उषा के बारे में और जानकारी आपको देती हूँ। जो दोस्तों ये पीटी उषा हैं, इन्हें उड़न परी के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है दोस्तों? उड़न परी। दोस्तों एक बार PCS में डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन आया था कि उड़न परी के नाम से किसको जाना जाता है? हिमा दास को, अपना पीटी उषा को और मैरी कॉम को, चार ऑप्शन में थे। तो दोस्तों जब कई बार एकदम ऐसा होता है ना कि भाई पीटी उषा, पीटी उषा है या हिमा दास है, कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। दो को तो हम एलिमिनेट कर देंगे लेकिन दो में होता है, तो आपको ध्यान में रखना है, उड़न परी आए ना तो आपको अभी से बैठा लेना माइंड में कि भाई जो पीटी उषा है उनको उड़न परी के नाम से जाना जाता है। अब दोस्तों पिछली क्लास में मैंने आपको कराया था कि ओलंपिक जो है उनकी Olympic A I O, A I O Indian Olympic Association में पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी महिला को पहली बार अध्यक्ष बनाया गया है। आईओ की पहली महिला अध्यक्ष बनी है पीटी उषा। पीटी उषा के बारे में दोस्तों ये जानकारी आपको ध्यान में रखनी है कि एक तो ये आईओ, आईओ की क्या नाम है, अध्यक्षता बनी है। पहली बार ऐसा हुआ है कि आईओ की कोई महिला अध्यक्ष बनी हो। अगर आईओ की महिला अध्यक्ष पूछे तो आ, भी आपको पीटी उषा लगाना है। अगर आ जाए कि केंद्र सरकार की सिफारिश पर राष्ट्रपति ने, राष्ट्रपति अभी कौन है आप सभी को पता होगा, द्रौपदी मुर्मू जी, कौन से नंबर की हैं और कौन से जनजाति से बिलोंग करती है, ये सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी मैं आपको अपनी करंट, पिछली करंट अफेयर की क्लासेस में दे चुकी हूँ। तो राष्ट्रपति ने उड़न परी के नाम से मशहूर किस खिलाड़ी को राज्यसभा सदस्य के लिए मनोनीत किया? तो दोस्तों अभी इन्हें राज्य, राज्यसभा, राष्ट्रपति जी ने राज्यसभा के सदस्य के रूप में भी मनोनीत कर दिया है। तो तीन चार अगर ऑप्शन में आए कि हिमा दास को किया है, पीटी उषा को करा है, मैरी कॉम को करा है, तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है किसको किया है, पीटी उषा को। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है भारत और किस देश के बीच, भारत और किस देश के बीच Mitali, Mitali express train, train का संचालन जून सन 2022 में शुरू हुआ। क्या है दोस्तों क्वेश्चन, भारत और किस देश के बीच, आपको फोकस करना है। क्या है इस पे की पॉइंट, की पॉइंट है दोस्तों Mitali express train, Mitali express train का उद्घाटन का संचालन, क्या दोस्तों मिताली एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन जून सन 2022 में शुरू हुआ। तो दोस्तों जो ये मिताली एक्सप्रेस ट्रेन ट्रेन है, इसका जो संचालन है वे किस किस देश के बीच में हुआ, मतलब भारत और किस देश, भारत का किस देश के साथ हुआ। तो दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना है, मिताली एक्सप्रेस ट्रेन आ जाए तो दोस्तों ये हुआ है भारत और बांग्लादेश के बीच संचालन। किसके दोस्तों? भारत और बांग्लादेश के बीच संचालन हुआ है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है राज्य में राज्य में जातीय जनगणना करवाने का फैसला लेने वाला दूसरा राज्य कौन बना है? क्या दोस्तों राज्य में जनजातीय मतलब जातीय जातीय, क्या दोस्तों राज्य में जातीय कास्ट सेंसस कास्ट सेंसस करवाने का फैसला लेने वाला सेकंड स्टेट कौन बना है? तो दोस्तों ये बना है बिहार। क्या दोस्तों बिहार, ये बीपीएससी स्पेशल के लिए हो गया। बीपीएससी का एग्जाम है ना दोस्तों अपना 12 फरवरी को, तो मेरे काफ़ी स्टूडेंट्स डिमांड कर रहे हैं कि मैम आप हमें बिहार का भी कुछ करवा दें स्पेशल, जैसे करंट के क्वेश्चंस है। तो दोस्तों ये भी मैं क्लास डिज़ाइन करने की सोच रही हूँ, मैंने कंटेंट तैयार कर लिया, जैसे भी मुझे टाइम मिलता है मैं आपको बीपीएससी की क्लासेस शुरू करवा दूंगी, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एटलीस्ट मैं करंट अफेयर तो आपको अच्छे से कवर करा ही दूंगी। बाकी भी जैसे मुझे टाइम मिलता है और भी जो उसका जैसे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हो गया, जोग्राफिकल कंडीशंस होगी और जो उनका क्षेत्रफल ये सब है, वो जो भी मेरे से जितना बन पड़ेगा दोस्तों मैं वो आपके लिए हेल्प ज़रूर करूँगी। बस दोस्तों टाइम का होता है ना, टाइम का, और जैसे क्लासेस होती है, दो दो अगर क्लासेस लेती हूँ, तीसरे की कोशिश करती हूँ तो तीन से ज़्यादा क्लासेस मैं नहीं करवा सकती, क्योंकि एक क्लास करवाने को ही तीन चार घंटे निकल जाते हैं। कंटेंट तैयार करना, ऊपर से वीडियो शूट करना, वीडियो को एडिट करना, बाकी भी दोस्तों बहुत सारे काम होते हैं, आपको पता ही है एक वीडियो को बनाने के लिए, तो वो फिर ज़्यादा हो जाता है, पूरा दिन इसी में निकल जाता है, फिर नेक्स्ट डे के लिए प्लानिंग करना होता है, तो इसलिए दोस्तों थोड़ा है, लेकिन कोई नहीं, मैनेज करने की कोशिश करूँगी। बीपीएससी के लिए मैं ज़रूर कुछ ना कुछ ऐसे जो महत्वपूर्ण मुझे चीज़ें मिलेंगी ना, जहाँ से आने की संभावना है, पी वाई क्यू सोल्व करा दूंगी आपको, कि उससे एक आपको आइडिया हो जाएगा कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं, तो आप वो तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बीपीएससी की आप टेंशन ना ले, करंट में करंट की क्लासेस करवा दूंगी आपको, तो उसमें आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। बाकी ये हो गया अपना, जैसे कि ये अगर आया जाए ना दोस्तों राज्य में जातीय जनगणना, क्या दोस्तों कास्ट बेस जो सेंसिस है करवाने का फैसला लेने वाला दूसरा राज्य है ये बिहार, आपको ये ध्यान में रखना है। ऐसे पूछ लेंगे कि पहला राज्य है, दूसरा राज्य है, तीसरा, तो आपको ध्यान में रखना है बिहार दूसरा राज्य है जिसने जातीय आधार पर जनगणना की शुरुआत की। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई में शहीद हुए सैनिकों के प्रतीक चिन्हों को इंडिया गेट से हटाकर रिमूव करके कहाँ स्थापित किया गया? तो दोस्तों ये स्थापित किया गया है नेशनल वॉर मेमोरियल में। कहाँ पर दोस्तों? नेशनल वॉर मेमोरियल में। मूव करते हैं दोस्तों आज के लास्ट क्वेश्चन पे, जो कि है केंद्र सरकार ने, केंद्र सरकार ने यूक्रेन में, यूक्रेन में फंसे भारतीयों, भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए कौन सा अभियान चलाया? दोस्तों इस पे आप टू स्टार लगा लो, ये आपको किसी ना किसी स्टेट लेवल के PCS और जो एसएससी के एग्जाम्स होते हैं उसमें जरूर देखने को मिलेगा। क्या है दोस्तों? केंद्र सरकार ने यूक्रेन में फंसे भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू करा? अब दोस्तों आपको तीन चार ऑप्शन में दे देंगे, ऑपरेशन गंगा, ऑपरेशन आहट, ऑपरेशन सरधवा, मतलब ऐसे करके तीन चार ऑप्शन में देंगे। तो दोस्तों आपको तो बस एक ही ध्यान में रखना है कि जो अपनी केंद्र सरकार है, यूक्रेन में जो भारतीय नागरिक फंस गए थे उनको निकालने के लिए भारतीय सरकार ने या केंद्र सरकार ने ऑपरेशन गंगा शुरू किया। क्या दोस्तों? ऑपरेशन गंगा, यूक्रेन भारत भारतीय फंस गए वहां पर, वहां से निकालने के लिए ऑपरेशन कौन सा शुरू किया? ऑपरेशन गंगा। क्या दोस्तों? ऑपरेशन गंगा। तो स्टूडेंट्स ये थी आज की मेरी करंट अफेयर की क्लास। आई होप सभी स्टूडेंट्स को काफ़ी मदद मिल रही होगी। दोस्तों ये थी आज अपनी थर्टींथ नंबर की तीस, तीस क्लास, उनतीस क्लास में करा चुकी हूँ। आज ये तीसवें नंबर की क्लास थी, इसको भी दोस्तों मैं प्लेलिस्ट में डाल दूंगी। तो दोस्तों आपको सारी क्लासेस एकदम अच्छे से देखनी है और जो आपको याद होता जा रहा है उसको नोट्स में नहीं बनाना है। जो चीज़ें आपको नहीं याद हो रही, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताती हूँ तो वो आपको नोट करते हुए चलना है। इसलिए प्रीति मैम हमेशा क्या बोलती है, उनकी कक्षा में आपको पेन और पेपर लेकर बैठना है, आपको सारी चीज़ें। अभी देखो जैसे मैंने ये इंडोनेशिया का लिखवाया तो नहीं था कि भाई सन 2022 में क्या कहाँ पर हुआ, लेकिन मैंने अभी आपको बताया ओरली, क्योंकि आपको पता है दोस्तों अपने बोर्ड की एक लिमिटेशन है। I hope आपको यहीं तक दिख रहा होगा, है ना, इतना दिखता है, इतना नहीं दिखता। तो जो मैं चीज़ें बोलती हूँ वो आपको दोस्तों साथ साथ नोट करते हुए चलना है। तो अगर डिजिटल बोर्ड हो तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो स्लाइड चेंज करो और मैं आपको समझाती हुई जाऊँ। तो दोस्तों फिर तो मैं जैसे भी होगा आगे देखेंगे, आगे का किसने देखा। आज अभी तो अपने को इसी पे मेहनत करनी है, तो इसी पे अपना बेस्ट करते हैं। यहीं से आपको पता है बहुत इंसान आगे बढ़ सकता है और आगे का भी देखेंगे। फिलहाल तो <laughs> इसी पे जितना होता है मैं कोशिश करती हूँ यहीं पे आपको समझाऊँ। और दोस्तों इसलिए कहती हूँ आप, आपको मजबूरी समझनी चाहिए कि भाई मैम के पास इतनी चीज़ें हैं तो आपको क्लास को एक तो लास्ट तक देखना है, ठीक है, और अपने साथ साथ नोट्स बनाते हुए चलो ताकि आपकी चीज़ें तैयार होते हुए चले। करंट का तो कोई नहीं, आप नहीं भी बनाओ, वीडियो को देखेंगे ना बार बार तो आपको चीज़ें माइंड में बैठ जाएगी। और दोस्तों जो सेकंड ले रही हूँ ना मैं जीएस सेकंड की क्लास भारतीय राज व्यवस्था की, उसके दोस्तों आपको नोट्स बनाने ही बनाने हैं। मैं उसमें यही बोल रही हूँ, अपना भारतीय राज व्यवस्था चल रहा है, मैं उसमें ये बोलती हूँ दोस्तों अगर आप अच्छे से नोट्स बनाएंगे ना, आपके स्टेट लेवल PCS जो अपना जून में या फिर अपना ये फरवरी में बीपीएससी का होने वाला है, आपके 20-25 पेजेस में नोट्स बन जाएंगे और दोस्तों उन नोट्स से बाहर आपका कुछ नहीं जाएगा, क्योंकि दोस्तों मैं आपको सभी को पता है कि मैं एकदम डिटेल में वहाँ पर चीज़ें करवा रही हूँ। तो जो मेरे स्टूडेंट नए हैं सोचेंगे कि मैम और भी क्या पढ़ाती हैं, तो दोस्तों मैं या स्टेट लेवल PCS के लिए करंट अफेयर तो करा ही रही हूँ। करंट अफेयर सभी स्टूडेंट्स देख सकते हैं, चाहे वो स्टेट लेवल की PCS की तैयारी कर रहे हो या अपने एसएससी सीजीएल सीपीओ की कर रहे हो या दिल्ली पुलिस की कर रहे हैं, यूपी पुलिस की कर रहे हैं, तो वो सभी देख सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपको जीएस सेकंड की क्लास देखनी है तो वो भी देख सकते हो, क्योंकि जो राष्ट्रपति हैं वहाँ से क्वेश्चन बनेंगे तो वहाँ पर डिटेल में भी कर रहे हैं, तो आपको जैसे फैक्ट्स भी मैं करा देती हूँ और जो PYQ में पूछे जाते हैं जहाँ जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, राष्ट्रपति तो दोस्तों वही है ना, क्वेश्चन तो वहीं से बनेंगे। अगर आप थ्योरी वहाँ पर मेरी अच्छे से कर लेते हैं, क्वेश्चन कर लेते हैं, तो दोस्तों उससे बाहर आपका कुछ नहीं जाएगा पॉलिटी में। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। आपको दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लें और जो घंटी होती है ना बेल आइकन उसको दबा लें। उससे दोस्तों ये होता है जब भी मैं अपनी क्लास शूट करके डालती हूँ तो सबसे पहले मैं चाहती हूँ मेरे स्टूडेंट के पास मेरी क्लास जाए और वो अपनी क्लासेस का भरपूर लाभ उठाए और अपने एग्ज़ाम में अच्छा प्रदर्शन करे। और दोस्तों टेलीग्राम पे मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में मैं टेलीग्राम लिंक डाल दूंगी। मैंने पिछले क्लासेस के सारी पीडीएफ आपको दे दी है टेलीग्राम पे। जो मेरे दोस्त नए जुड़े हैं मेरे साथ वो जाके मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर ले और पीडीएफ पीडीएफ डाल दिया, उससे रिवीजन करें। और आपको मैं यही बोलती हूँ दोस्तों, पीडीएफ को आपको प्रिंट में निकलवा लेना है। और जैसे कोई उससे, जैसे अभी हम ये कर रहे हैं, ये मैंने करवा रखा था आपको जी ट्वेंटी वाला, तो उसमें आप ऐड भी कर सकते हो कि भाई मैडम ने बताया था सन 2022 में तो यहाँ हुआ है, 22 वाला तो मैंने अपडेट करवा रखा उसमें, जो 23 वाला है ना उसको आप ऐड कर लो कि भाई 23 में तो भारत में होगा और भारत में भी कहाँ पर होगा भाई नई दिल्ली में हो रहा है आयोजन। तो ऐसे करके दोस्तों आप उन प्रिंट में, प्रिंट का यही लाभ होगा कि जब आपके हाथ में ऐसे होगा ना चीज़ें तो उसमें आप अपडेट करते हुए चलोगे। दोस्तों नोट्स ऐसे ही तैयार होते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद जय भारत। ऐसे ही क्लास को देखते रहें और अपनी पढ़ाई अच्छे से करें।